Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपनी स्टडी को लेकर फोकस्ड होंगे। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, क्या कोई बता सकता है? जी हाँ, आज हम डिस्कस करेंगे dust of snow के question answer. लेकिन आज की क्लास को शुरू करने से पहले हम डिस्कस करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि लास्ट सेशन से आपके एग्ज़ाम में ओ एम आर शीट भी दी जाने लगी है और पेपर में 20 क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस पूछे जाने लगे हैं। तो इन्हीं 20 मार्क्स के क्वेश्चन में 2 क्वेश्चंस पोइट्री स्टैंजा पर भी बेस्ड होते हैं। देखिए, पोइट्री से टोटल 8 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 8 नंबर के। अब वो 8 नंबर के क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और कहाँ से पूछे जाते हैं, तो चलिए वो डिस्कस करते हैं। देखिए, 3 नंबर की आपकी पोएम पूछी जाती है और 3 नंबर का सेंट्रल आइडिया, टोटल 6 मार्क्स हो गए। और 2 नंबर आपके stanza based multiple choice question से पूछे जाते हैं। इस तरह से टोटल 8 नंबर आपको गेन करने हैं, कहाँ से? पोएट्री सेक्शन से। तो अगर हमें 95 प्लस गेन करना है तो हमारे लिए हर एक मार्क्स बहुत ही ज़्यादा कीमती रहने वाला है, इसलिए हम हर एक टॉपिक को बहुत डीपली पढ़ेंगे। और इस वीडियो के लास्ट में आपको न्यू पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन और ओल्ड पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन में डिफरेंस भी समझा दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। देखिए, स्टैंजा नंबर 1 लिखा हुआ है, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. किसी भी स्टैंजा से जब आप क्वेश्चन के आंसर चूज करेंगे तो उस समय आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको जो करना चाहिए वो स्टैंजा को पढ़ना चाहिए और स्टैंजा की मीनिंग निकालने की कोशिश करनी चाहिए। यानी जब आप इसकी मीनिंग समझ लेंगे तो आप क्वेश्चन के आंसर आसानी से दे सकेंगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इन लाइनों की हमें क्या देखना है, इन लाइंस की हमें हिंदी निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। The way a crow shook down on me, जो कवि हैं वो कहते हैं जिस तरह से एक कौवे ने आकर मुझ पर अपने परों को हिलाया। The dust of snow from a hemlock tree, और हेमलॉक नामक पेड़ से उसने क्या किया, डस्ट ऑफ स्नो यानी कि बर्फ के कण मेरे ऊपर गिरा दिए। यानी ये क-, जो इस, ये चार लाइनें हैं इसमें जो कवि हैं वो ये कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि एक कौवा आता है और वो क्या करता है, अपने परों से मेरे ऊपर बर्फ के कण गिरा देता है। कहाँ से? हेमलॉक नामक ट्री से, हेमलॉक नामक पेड़ से। अब चलिए इन क्वेश्चन के आंसर देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन लिखा हुआ है what is the name of the poet of this poem यानी जो आप पोएम पढ़ रहे हैं पोएम का क्या नाम है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। पोएम का नाम है dust of snow तो इस dust of snow के पोएट कौन है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं Robert Frost Walt Whitman Leslie Norris या रॉबिन क्लेन। तो अब आप लोग को कमेंट बॉक्स में यही बताना है कि जो हमारी पोएम है dust of snow उसके पोएट कौन है। Question number two what does the hemlock tree signify यानी कि जो हेमलॉक ट्री है हेमलॉक मतलब क्या होता है? हेमलॉक का मीन्स होता है धतूरे का पेड़। तो जो धतूरे का पेड़ है वो क्या दर्शा रहा है? ऑप्शन हमारे सामने दिए गए हैं डेथ यानी मौत को दर्शाता है फियर डर को दर्शाता है हैप्पीनेस खुशी को दर्शा रहा है, या फिर बोथ ए एंड बी यानी हमारा डर भी दर्शा रहा है और मौत को भी दर्शा रहा है। देखिए जो हेमलॉक ट्री है, जो धतूरे का पेड़ है, उसे अपशगुन का प्रतीक माना जाता है। इसके बारे में लोगों का जो सोच है वो अच्छी नहीं है, यानी उसे अपशकुन मानते हैं। तो इसलिए जो हमारा हेमलॉक ट्री है वो डेथ और फियर दोनों को सिग्निफाई कर रहा है। इसलिए जो ऑप्शन नंबर डी हमारा होगा वो राइट होगा, यानी हमारा ए भी सही है और बी भी सही है। इस हिसाब से जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो राइट है। अगला देखते हैं question number three. Question number three दिया गया है how has the dust of snow affected the poet. पूछा जा रहा है कि बर्फ के कण कवि को कैसे प्रभावित करते हैं। अफेक्ट का मीन्स होता है प्रभावित करना। पूछा गया है कि डस्ट के कणों ने कवि को कैसे प्रभावित किया। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं it changed poet's mood, dust of snow ने यानी बर्फ के कणों ने कवि का मूड बदल दिया, या फिर दूसरा ऑप्शन दिया गया है it gladdened poet's heart, इसने क्या किया, जो कवि का दिल है उसे बहुत खुशी से भर दिया, या फिर सी वाला पूछा जा रहा है बोथ ए एंड बी दोनों सही हैं, यानी ए वाला भी सही है और बी वाला भी सही है, या फिर D none of the above, ऊपर वालों में से कोई भी सही नहीं है। तो इस आपके अकॉर्डिंग इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा राइट होगा? तो इसमें हमारा राइट ऑप्शन है सी, क्योंकि इससे क्या होता है जो कवि का मूड है वो भी चेंज हो जाता है और उसका जो खुशी से उसका दिल भी भर जाता है, यानी वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। अगला देखते हैं question number four. Question number four लिखा हुआ है where did the crow sit, कौवा कहाँ बैठा था? ऑप्शन आपके सामने है on a hemlock tree, on poet shoulder, on the bench, on the fence. तो कौवा कहाँ बैठा था? कौवा बैठा हुआ था हेमलॉक नामक पेड़ पर। जब वो हेमलॉक नामक पेड़ पर बैठा था, इसका मतलब ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है वो करेक्ट है। अगला, under which tree was the poet standing, कवि किस पेड़ के नीचे खड़े हुए थे? तो कवि किस पेड़ के नीचे खड़े थे? ऑप्शन देखते हैं the mango tree, the tamarind tree, the hemlock tree या फिर द जैकफ्रूट ट्री। तो किस पेड़ के नीचे कवि खड़े थे? कवि खड़े थे हेमलॉक नामक पेड़ के नीचे, इसलिए सी ऑप्शन जो हमारा होगा वो राइट होगा।
अगला देखते हैं stanza number two. Stanza number two दिया है, has given my heart a change of mood and save some part of a day I had rued. कवि जो कह रहे हैं वो क्या कहते हैं, has given my heart a change of mood. कवि की जो प्रतिक्रिया थी, यानी कवि ने क्या किया था, dust of snow को कवि के ऊपर गिरा दिया था ना, तो इस एक्शन से जो कवि का दिल है वो क्या होता है, पिघल जाता है। पिघल जाता है यानी उसके मूड जो है उसमें चेंजेस आ जाते हैं। And saved some part of a day I had rued, और मैं उसने क्या किया, और उसने क्या किया, मेरे दिन का कुछ हिस्सा उसने बचा लिया जो मैं उदास रहकर बर्बाद करने वाला था। अब देखते हैं हम क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारे सामने लिखा है, what was the poet's mood. कवि का मूड कैसा था, कैसा था, हैप्पी था यानी वो खुश था, सॉरोफुल था, वो दुखी था, सेलिब्रेटरी था यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा आनंदित था, क्या कर रहा था। जब कौवे ने कवि के ऊपर dust of snow गिराया तो उस समय कवि का मूड कैसा था, वो बहुत ही ज़्यादा उदास था ना, सॉरोफुल था, इसलिए हमारा जो बी ऑप्शन है वो राइट होगा। अगला देखते हैं question number two, what was the effect of the fall of the dust of snow on the poet, यानी कवि के ऊपर बर्फ के कणों के गिरने का क्या प्रभाव पड़ा। ऑप्शन देखते हैं, it changed his mood, इसने कवि का मूड बदल दिया। It changed his luck, इसने कवि का भाग्य बदल दिया। It changed his car, इसने कवि की कार बदल दी। It changed his job, इसने कवि की जॉब बदल दी। तो कौन सा ऑप्शन राइट है? Option number A, it changed his mood, यानी इसने उसका यानी कवि का मूड चेंज कर दिया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, how did the poet feel for rest of the day, यानी बचे हुए दिन में कवि ने कैसा महसूस किया। ही फेल्ट ग्लूमी, उसे उदासी का अनुभव हुआ। He felt positive and happy, उसे सकारात्मक और खुशी का अनुभव हुआ। ही फेल्ट होपलेस, उसे निराशा का अनुभव हुआ। बोथ ए एंड सी, या फिर ए और सी दोनों। तो जब कौवे ने कवि के ऊपर dust of snow गिरा दिए तो उसके बाद कवि का मूड कैसा रहा, दिन कैसा गुजरा। He felt positive and happy, उसे सकारात्मकता का अनुभव होने लगा और वो खुश भी हो गया था ना, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा कैसा होगा, राइट होगा। Question number four, what was saved for the poet, कवि के लिए क्या बचाया गया था। His whole day, उसका पूरा दिन, अ फ्यू डेज, कुछ दिन, some part of the day, दिन का कुछ हिस्सा, या the whole week, पूरा हफ्ता। तो जब कौवे ने dust of snow कवि के ऊपर गिरा दिए और कवि का जो मूड था वो चेंज हो गया, तो उसके बाद क्या होता है, कवि का जो दिन का बचा हुआ हिस्सा है ना वो बच जाता है, यानी वो खुशी से भर जाता है ना, इसलिए सी ऑप्शन हमारा जो होगा वो राइट होगा, some part of the day. अगला देखते हैं question number five, which word is the synonym of feel remorse और regret as used in the stanza, यानी कि कौन से शब्द का पर्यायवाची शब्द है फील, रिमोर्स और रिग्रेट, चेंज, र्यूड, मूड या सेव्ड। तो रिग्रेट या फील रिमोर्स का जो हमारा पर्यायवाची है यानी जो सिनोनिम है वो है र्यूड, इसलिए बी ऑप्शन जो हमारा होगा वो राइट होगा। अभी हमने आपको जब ये वीडियो शुरू किया था तो आपको बताया था कि इस वीडियो के लास्ट में आपको पुराने पैटर्न और न्यू पैटर्न में डिफरेंस समझाया जाएगा, तो चलिए उसको देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन जैसे कि ये दिया गया है हमारे सामने, क्या how was the dust of snow affected the poet, यानी कि dust of snow ने कवि को कैसे प्रभावित किया। तो न्यू पैटर्न में क्या हो रहा है, इस क्वेश्चन के लिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं ना, और इन चार ऑप्शंस में किसी एक ऑप्शन को आपको चूज करना है। लेकिन जो हमारा पुराना पैटर्न था उसमें क्या होता, उसमें एक क्वेश्चन दिया होता था, how has the dust of snow affected the poet, कि dust of snow ने कवि को कैसे प्रभावित किया, और आपको खुद ही इसका आंसर उस स्टैंजा से छांट कर लिखना होता था। तो ये हमारा अब न्यू पैटर्न हो गया है। क्या न्यू पैटर्न हो गया है, अब आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना नहीं होगा, बल्कि आपके सामने पहले से चार ऑप्शन दिए होंगे और आपको उन चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन चूज करके टिक लगाना होगा और उसको क्या करना पड़ेगा, जो हम आप, हमारी ओ एम आर शीट दी जाती है उसमें जो करेक्ट ऑप्शन है उसे फिल करना होगा। तो ये थी हमारी अच्छी क्लास, आई होप आपको अच्छी लगी होगी और जो आपको बताया गया है वो समझ में भी आ गया होगा। अगर आगे भी आप ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ कमेंट, शेयर और लाइक करना भी ना भूलिए। Thank you so much.